हाय फ्रेंड्स, अब हम लोग देखते हैं कि रेशनल नंबर को डिसेंडिंग ऑर्डर में कैसे अरेंज करेंगे। ठीक है, सबसे पहले जान लेते हैं डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब क्या होता है। देखो डिसेंडिंग ऑर्डर मीन्स होता है डिक्रीजिंग फॉर्म, दैट मीन्स सबसे बड़ा, देखो सबसे बड़ा, देन उससे छोटा, देन उससे छोटा, देन उससे छोटा। यह क्या हमारा डिसेंडिंग ऑर्डर है। डिसेंडिंग, डी फॉर डिक्रीज होता है, वहीं डी फॉर डिसेंडिंग ऑर्डर मतलब सबसे बड़ा, देन उससे छोटा, देन उससे छोटा। ठीक है, डिसेंडिंग ऑर्डर है। ठीक है, तो आपको सबसे पहले रेशनल नंबर को डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना होता है। तो सबसे पहले आपको कुछ स्टेप पर ध्यान देनी होती है। कौन कौन से स्टेप है? देखो फर्स्ट स्टेप है, जब आप रेशनल नंबर को डिसेंडिंग ऑर्डर में या असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करते हो तो फर्स्ट स्टेप है कि आपके रेशनल नंबर के डिनोमिनेटर जो होता है, सभी के सभी रेशनल नंबर के डिनोमिनेटर जो है पॉजिटिव होनी चाहिए। ठीक है, सेकेंड स्टेप है कि अगर आपके डिनोमिनेटर यदि पॉजिटिव हो गए तो चेक करना है कि क्या सभी के, सभी रेशनल नंबर के जो डिनोमिनेटर है सेम है। अगर सेम है तो हम कंपेयर करेंगे उसके नॉमिनेटर से। तो जो नॉमिनेटर सबसे बड़ा होगा डैट मीन्स वह नॉमिनेटर, वह रेशनल नंबर सबसे बड़ा होगा। और दूसरा बात है कि अगर मानते हैं कि अगर उसके डिनोमिनेटर जो है रेशनल नंबर के, रेशनल नंबर्स के डिनोमिनेटर अगर सेम नहीं है तो सबसे पहले हमारा प्राइमरी फोकस है कि उस सारे रेशनल नंबर के डिनोमिनेटर को क्या करना, उसे इक्वल करना। तो इक्वल कैसे करेंगे? तो सारे रेशनल नंबर के डिनोमिनेटर को इक्वल करने के लिए हम क्या करते हैं, एलसीएम लेते हैं और जो एलसीएम आता है उसके इक्वल कर देते हैं। ठीक है, कैसे इक्वल करते हैं? तो उस जो भी डिनोमिनेटर में है उसमें कुछ सम नेचुरल नंबर से मल्टीप्लाई करके उसको इक्वल टू एलसीएम कर देते हैं। चलो क्वेश्चन को करते हैं। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, देखो minus two minus thirteen by six eight by minus three one by three. ठीक है, तो हमारा फर्स्ट स्टेप क्या है, चेक करना है कि डिनोमिनेटर तो कोई नेगेटिव है कि नहीं। अगर नेगेटिव होगा तो उसके नॉमिनेटर, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में दोनों को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आपका जो है डिनोमिनेटर नेगेटिव टू पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा। ठीक है, तो देखो सबसे पहले अगर आपको भी ये भी मालूम होगा कि किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई करो या डिवाइड करो उस पर कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, तो हम क्या करते हैं इस पर बाई वन कर देते हैं। ठीक है, तो देखो तो ये तो माइनस टू बाई वन इसके डिनोमिनेटर तो पॉजिटिव, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। माइनस थर्टीन बाई सिक्स इसके भी डिनोमिनेटर पॉजिटिव है, लेकिन बात है माइनस थ्री को, माइनस थ्री के डिनोमिनेटर जो है नेगेटिव है, माइनस थ्री है, इसलिए हम क्या करेंगे इसको पॉजिटिव करेंगे। कैसे करेंगे, माइनस वन से इसके डिनोमिनेटर और इसके नॉमिनेटर में मल्टीप्लाई करके। ठीक है, देखो हम इसलिए इसमें नंबर से मल्टीप्लाई किए हैं दोनों में क्योंकि ये बैलेंस हो गया। अगर फिर माइनस वन से माइनस वन कैंसिल कर देते हो फिर आपका एट बाई माइनस थ्री आ जाएगा, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, ठीक है। तो देखो अब eight into eight, eight into one कितना होगा, eight, three into one three. अब कहो, कहोगे नेगेटिव साइन तो है, हाँ जी। देखो अगर प्रोडक्ट केस में नंबर ऑफ नेगेटिव साइन जो होता है, नंबर ऑफ नेगेटिव साइन अगर ऑड होता है डैट मीन्स नेगेटिव होता है, अगर number of negative sign even होता है तो पॉजिटिव होता है। तो यहाँ पे तो वन है तो वन तो ऑड नंबर है इसलिए नेगेटिव लग गया, और यह इवन है दो है इसलिए पॉजिटिव हो गया, that means minus eight by three आपका हो गया। अब देखो अब ये one by three, one by three है, हाँ जी ठीक है। देखो तो अब देखो कि minus two by three, minus thirteen by six, minus eight by three और वन बाई थ्री, जितना भी हमारे rational numbers है सबके डिनोमिनेटर जो है क्या है, पॉजिटिव है। अब चेक करना है कि इसके डिनोमिनेटर जो है इक्वल है कि नहीं, नहीं इसके डिनोमिनेटर तो इक्वल नहीं है, तो इसका हम क्या करेंगे, इक्वल करने के लिए एलसीएम लेंगे। तो वन सिक्स थ्री थ्री का एलसीएम लेते हैं, ठीक है। तो थ्री से थ्री टू जा सिक्स, थ्री वन जा थ्री एंड थ्री वन जा थ्री, तो कितना होगा थ्री इंटू टू। वन से तो कोई इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है, किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई कर दो या डिवाइड कर दो तो उससे कोई इफेक्ट पड़ने वाला नहीं है। तो three into six that means इसका एलसीएम जो है सिक्स के इक्वल आ गया। तो हम क्या करेंगे कि जितना भी rational numbers है उसके डिनोमिनेटर को सिक्स के इक्वल करेंगे, ठीक है, by multiplying some natural number, ठीक है। देखो माइनस टू बाई वन, तो इस वन को सिक्स करने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें सिक्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। जब आप न्यूमिनेट डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई कर दिए तो आपको न्यूमिनेटर में भी सिक्स से मल्टीप्लाई करना होगा। तो कितना होगा, सिक्स टू जा आपका सिक्स टू जा ट्वेल्व बाई सिक्स माइनस है। उसके बाद यहाँ पे है माइनस थर्टीन बाई सिक्स, तो इस सिक्स को ट्वेल्व करने के लिए क्या करोगे, ट्वेल्व टू से मल्टीप्लाई, देन ऊपर भी टू से मल्टीप्लाई। सॉरी सॉरी सॉरी, ये तो ऑलरेडी सिक्स है, इसके डिनोमिनेटर ऑलरेडी सिक्स है, इसको सिक्स करने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद जो है माइनस एट बाई थ्री, इसको सिक्स करने के लिए क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई, देन नोमिनेटर में टू से, माइनस सिक्सटीन बाई सिक्स। उसके बाद वन बाई थ्री, इसको सिक्स करने के लिए टू से मल्टीप्लाई, देन टू से मल्टीप्लाई, टू बाई सिक्स हो गया। तो देखते हैं, देखो हमारा एक माइनस ट्वेल्व बाई सिक्स है, दूसरा माइनस थर्टीन बाई सिक्स है, और तीसरा है माइनस सिक्सटीन बाई सिक्स है, और चौथा है टू बाई सिक्स है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है। डैट मीन्स सबसे बड़ा देन उससे छोटा देन उससे छोटा देन उससे छोटा, यहाँ पर क्या है डिसेंडिंग ऑर्डर का आपका फॉर्म है, ऑर्डर है, ठीक है।
तो देखो, और आप एक बात और जान लो कि जितना भी नेगेटिव नंबर होता है सभी के सभी नेगेटिव नंबर पॉजिटिव नंबर से क्या होते हैं, छोटे होते हैं। तो आपको क्या करना है, डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है, दैट मीन सबसे बड़ा नंबर चाहिए। तो यहाँ पे जो पॉजिटिव रेशनल नंबर है तो आपको पहले बता दिया है कि नेगेटिव रेशनल नंबर जो है पॉजिटिव नंबर से छोटे होते हैं। डैट मीन्स जितना भी पॉजिटिव नंबर होते हैं, पॉजिटिव रेशनल नंबर होते हैं, सभी नेगेटिव रेशनल नंबर से छोटे होते हैं। इसका मतलब सबसे बड़ा हमारा क्या होगा, टू बाई सिक्स सबसे बड़ा। देन उस इससे छोटा कौन होगा, तो हमारा केवल क्या है, नेगेटिव बचा है। ये भी नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है, ये भी नेगेटिव है। तो देखो नेगेटिव केस में कैसे सोचते हैं कि देखते हैं कि कौन सा रेशनल नंबर की न्यूमिनेटर सबसे ज़्यादा है, जो जिसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा होगा इसका मतलब वो सबसे छोटा होगा, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना है, सबसे छोटा यहाँ पे लिखना है, सबसे छोटा। तो देखो, तो जिसकी वैल्यू सबसे ज़्यादा होगा वह सबसे छोटा होगा। तो इसमें सबसे ज़्यादा वैल्यू किसकी ज़्यादा दिख रहा है, सबसे ज़्यादा देखो सबसे छोटा किसकी दिख रहा है, देखो इस सबसे बड़ा उससे बड़ा कौन है, इसमें देखो माइनस ट्वेल्व बाई सिक्स है, माइनस थर्टीन बाई सिक्स है, माइनस सिक्सटीन बाई सिक्स है। तो जो नेगेटिव केस में क्या होता है, जो नंबर, जो रेशनल नंबर जितना छोटा होता है उतना ही वह उसकी एक्चुअल वैल्यू ज़्यादा होती है। देखो माइनस ट्वेल्व है, माइनस थर्टीन है, माइनस सिक्सटीन है, ठीक है। तो इसमें सबसे छोटा कौन है, माइनस ट्वेल्व है। इसका मतलब माइनस ट्वेल्व बाई सिक्स जो है इस तीनों में से सबसे बड़ा है। मतलब क्या होता है कि आपको पहले ही बता दें, नेगेटिव केस में जो नंबर जितना छोटा होता है उतना ही बड़ा होता है, मतलब जो जीरो के करीब जितना ही आता है वो उतना ही बड़ा होता है, ठीक है। उसके बाद से कौन सा बड़ा है, उसके बाद thirteen, negative thirteen by six, उससे बाद से माइनस सिक्सटीन बाई सिक्स। देखो माइनस सिक्सटीन बाई सिक्स जो है सबसे बड़ा, सबसे बड़ा है, इसकी ये बड़ा नहीं, सब इसकी वैल्यू बड़ा है। मतलब अगर नेगेटिव साइन कुछ पल के लिए भूल जाएंगे तो सिक्सटीन जो सबसे बड़ा है, लेकिन इसकी एक्चुअल वैल्यू सबसे छोटा होता है, क्योंकि minus sixteen by minus sixteen जो है वह जीरो से काफ़ी दूर पे होगा, काफ़ी अवे है, लेफ्ट में काफ़ी दूर है, इसलिए जो है नेगेटिव केस में जितना दूर जाओगे तो जीरो से तो उतना ही छोटा होता जाएगा। तो इसका मतलब सबसे छोटा हमारा वैल्यू यह होगा, ठीक है। तो ये कौन सा ऑर्डर में है, डिसेंडिंग ऑर्डर में, लेकिन यह आपके जो आपका रेशनल नंबर है उसका इक्विवेलेंट फॉर्म है, इसका जो ओरिजिनल फॉर्म है उसको आप राइट डाउन करो, ठीक है। टू बाई सिक्स का ओरिजिनल फॉर्म क्या है, टू बाई सिक्स का जो ओरिजिनल फॉर्म है, टू बाई सिक्स का ओरिजिनल फॉर्म है वन बाई थ्री, ठीक है। देन उसके बाद माइनस ट्वेल्व बाई सिक्स का ओरिजिनल फॉर्म क्या है आपका, minus two by one. Thirteen by six का ओरिजिनल फॉर्म क्या है, ये already minus thirteen by six है। और माइनस सिक्सटीन बाई सिक्स का ओरिजिनल फॉर्म क्या है, माइनस एट बाई थ्री है, ठीक है। तो यह आपका कौन सा फॉर्म है, डिसेंडिंग ऑर्डर में है, डिसेंडिंग, डिसेंडिंग ऑर्डर में है। मतलब होता है कि घटते क्रम, सबसे सबसे बड़ा, देन उससे छोटा, देन उससे छोटा, देन सबसे छोटा, यही आपका डिसेंडिंग ऑर्डर का फॉर्मेट है। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन लेते हैं।
तो देखो सेकंड क्वेश्चन है आपका है minus three by ten, seven by minus fifteen, minus eleven by twenty, seventeen by minus thirty, ठीक है। तो देखो यहाँ पे तो आपका फर्स्ट स्टेप है कि जितना भी रेशनल नंबर है, रेशनल नंबर्स है, सबके डिनोमिनेटर को पॉजिटिव करना, ठीक है। तो पॉजिटिव कैसे करोगे, उसके रेशनल नंबर में नो, उसके रेशनल नंबर के न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में माइनस वन से मल्टीप्लाई करके। तो देखो माइनस थ्री बाई टेन तो ऑलरेडी क्या है, इसकी डिनोमिनेटर पॉजिटिव है। और सेवन बाई माइनस फिफ्टीन है, इसकी डिनोमिनेटर नेगेटिव है, इसको क्या करोगे माइनस वन से इसके डिनोमिनेटर में और न्यूमिनेटर में मल्टीप्लाई करके, that means minus seven by minus fifteen हो गया, माइनस सेवन बाई फिफ्टीन हो गया। ये माइनस इलेवन बाई ट्वेंटी और ये सेवन बाई माइनस थर्टी है, इसको माइनस को ऊपर शिफ्ट करने के लिए क्या करो माइनस वन से देन माइनस वन से then minus seventeen by thirty हो गया। तो आपका रेशनल नंबर क्या है minus three by ten minus minus seven by fifteen minus eleven by twenty and minus minus seventeen by thirty, ठीक है। और सेकेंड स्टेप क्या है आपका, सेकेंड स्टेप है जितना भी डिनोमिनेटर है देखो कि सेम है कि नहीं, अगर सेम नहीं तो उसका एलसीएम ले लो। टेन है, इसका फिफ्टीन है, इसका ट्वेंटी है, इसका थर्टी है, इसका डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो हम क्या करेंगे, इस सब का एलसीएम लेंगे, ठीक है। तो देखो तो टेन फिफ्टीन टेन हो गया, फिफ्टीन हो गया, उसके बाद से कौन है, टेन है, टेन है, फिफ्टीन है, ट्वेंटी है, देन थर्टी, इसका एलसीएम लेते हैं, ठीक है। तो फाइव से करते हैं, ठीक है। तो फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और फाइव सिक्स ज़ा सिक्सटी, ठीक है। देन इसको टू से one three two three, then again three से, तो आपका one one two and then one. तो देखो five into two into three into two, पाँच दस, दस दूना दस तीन तीस, तीस दूनी साठ, डेट मीन्स सिक्सटी क्या हो गया, एलसीएम आ गया, ठीक है, एलसीएम सिक्सटी आ गया। तो अब आपको क्या करना है कि जितना भी rational numbers है सबके डिनोमिनेटर को इक्वल टू सिक्सटी करोगे, ठीक है। तो देखो minus three by ten, ten को सिक्सटी करने के लिए क्या करोगे, सिक्स से मल्टीप्लाई, ऊपर भी सिक्स से। देखो अगर आपको समझ नहीं आ रहा है कि टेन को हम सिक्सटी कैसे करेंगे, क्या चीज़ से, किस नेचुरल नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे कि हमारा डिनोमिनेटर सिक्सटी होगा, तो आप सिंपल सा क्या करोगे, सिक्सटी को टेन से डिवाइड कर दोगे तो आपका सिक्स आएगा। देन इसका मतलब अगर सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा सिक्स आ जाएगा, ठीक है। तो सिक्सटीन थ्री कितना हुआ, माइनस एटीन बाई सिक्सटी। उसके बाद जो है सेकेंड है minus of seven by fifteen, fifteen को सिक्सटी करने के लिए क्या होता है, फोर से, देन ऊपर भी फोर से, mean seventy eighteen, twenty eight by sixty. उसके बाद जो है माइनस इलेवन बाई ट्वेंटी, इसको भी थ्री से, देन इसको भी थ्री, ट्वेंटी को देखो ट्वेंटी को सिक्सटी करने के लिए क्या थ्री से मल्टीप्लाई, इसलिए दोनों को थ्री से, minus thirty three by sixty, then minus seventeen by thirty. तो थर्टी को सिक्सटी करने के लिए क्या करो, टू से मल्टीप्लाई, देन इसको भी टू से multiply, minus thirty four by sixty हो गया, ठीक है। तो देखो अब आपको देखना है क्या चीज करना है, इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, मिस मिस छोट मतलब घटते क्रम में, मतलब सबसे बड़ा देन उससे छोटा देन उससे छोटा। और आप जानते हो यहाँ पे सभी के सभी नेगेटिव रेशनल नंबर है, इसका मतलब सभी नेगेटिव रेशनल नंबर क्या होता है, जीरो से छोटा होते हैं। और एक और बात समझ लो, जो रेशनल नंबर जितना छोटा होगा, नेगेटिव रेशनल नंबर जितना छोटा होगा वो उतना ही बड़ा होगा। तो आपको देखना है इसमें सबसे छोटा कौन से है, कौन से रेशनल नंबर का न्यूमरेटर सबसे छोटा है। तो देखो सबसे छोटा कौन सा, एटीन है, इसका मतलब सबसे बड़ा माइनस एटीन बाई सिक्सटी सबसे बड़ा रेशनल नंबर होगा इस अमोंग दीज रेशनल नंबर, ठीक है। उसके बाद है कि ये सबसे बड़ा, उसके बाद उससे छोटा कौन है, तो उसके बाद देखो तो उसके बाद है ट्वेंटी एट है, तो minus twenty eight by sixty, then उससे छोटा कौन है, minus thirty three by sixty, उससे छोटा कौन है, minus thirty four by sixty है, ठीक है। लेकिन ये जो आपने रेशनल नंबर को अरेंज किया ये क्या है, उस गिवन रेशनल नंबर का इक्विवेलेंट फॉर्म है, ठीक है। लेकिन आपको इसके ओरिजिनल फॉर्म में क्या करना है, अरेंज करनी है। तो देखो माइनस एटीन बाई सिक्सटी जो है इसका ओरिजिनल फॉर्म क्या है, माइनस थ्री बाई टेन, ठीक है। Minus twenty eight by sixty का ओरिजिनल फॉर्म क्या है, माइनस सेवन बाई फिफ्टीन। उसके बाद जो है thirty three by thirty three by sixty four का ओरिजिनल फॉर्म क्या है, माइनस इलेवन बाई ट्वेंटी। और minus thirty four by sixty का ओरिजिनल फॉर्म क्या है, माइनस सेवेंटीन बाई थर्टी है। तो ये आपका क्या है, डिसेंडिंग ऑर्डर में है, डिसेंडिंग ऑर्डर है, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका थ्री है minus five by six, minus seven by twelve, minus thirteen by eighteen और उसके बाद twenty three by minus twenty four. तो आपका फर्स्ट स्टेप क्या है, डिनोमिनेटर को अगर डिनोमिनेटर नेगेटिव है तो उसको पॉजिटिव करना। तो देखो माइनस फाइव बाई सिक्स तो ऑलरेडी पॉजिटिव इसका denominator, minus seven by twelve की जो डिनोमिनेटर ऑलरेडी पॉजिटिव है, माइनस थर्टीन बाई एटीन की डिनोमिनेटर ऑलरेडी पॉजिटिव है, Twenty three by minus twenty four की जो डिनोमिनेटर है वह क्या है, नेगेटिव है। तो इसको पॉजिटिव करने के लिए क्या करेंगे, इसके न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे। That means minus twenty three by twenty four आ गया, ठीक है। अब हमारा सेकेंड स्टेप क्या है, अब हमारा सेकेंड स्टेप है इसके डिनोमिनेटर को देखना है कि सेम है कि नहीं। अगर डिनोमिनेटर सेम नहीं है तो इसको डिनोमिनेटर को सेम करना हमारा सेकेंड स्टेप है। तो सेम कैसे करेंगे, तो जितना भी डिनोमिनेटर उसका एलसीएम लेंगे। तो देखो six, twelve, eighteen and twenty four का एलसीएम क्या होगा, ठीक है। तो देखो अब हम क्या करेंगे, इसको टू से then three, six, nine, twelve, then three से वन, टू, थ्री, फोर। देखो ऐसे आप जानते हो इसीलिए तो मुझे पता है, जल्दी जल्दी कर दे रहा हूँ, ठीक है। देन अगेन टू से करते हैं, one, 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 three, then two. अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं, two into three into two into three into two, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह, बारह तीन छत, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस दूना बहत्तर, डैट मीन सेवेंटी टू आ गया। हमारा एलसीएम कितना आ गया, सेवेंटी टू आ गया। तो अब हमको क्या करना है कि जितना भी रेशनल नंबर है उसके डिनोमिनेटर को आपको थर्टी सिक्स के इक्वल करना है। तो कहोगे कैसे इक्वल करेंगे, तो जो भी हमारे डिनोमिनेटर में है उसको कुछ न कोई ना कोई रेशनल नंबर से मल्टीप्लाई करके उसको इक्वल टू एलसीएम करेंगे, ठीक है। तो देखो माइनस फाइव बाई सिक्स है, तो इस सिक्स को सेवेंटी टू करने के लिए क्या करेंगे, तो हमको नहीं मालूम चल रहा है किस नंबर से मल्टीप्लाई करें, तो सिंपल सा फंडा है, सेवेंटी टू से सिक्स को डिवाइड कर लो, क्या होगा, सेवेंटी टू को सिक्स से डिवाइड कर लेंगे तो हमारा आ जाएगा। इसका मतलब जो है ट्वेल्व से हम मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स। देखो अगर सेवेंटी, सेवेंटी टू को सिक्स से डिवाइड करो कितना आएगा, ट्वेल्व आएगा। इसका मतलब है कि अगर सिक्स को हम ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा सेवेंटी टू आ जाएगा। तो इसको हम क्या करेंगे, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई, देन नीचे ट्वेल्व से तो ऊपर भी ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे, क्यों, बैलेंस करने के लिए। तो बारह पच्चीस साठ, देन नेगेटिव है, और बारह छक बहत्तर, ठीक है। उसके सेकंड है, सेकंड क्या है, माइनस सेवन बाई ट्वेल्व। अब ट्वेल्व को बहत्तर करने के लिए क्या करेंगे, तो देखो फिर सेवेंटी टू को ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे, इसका मतलब सिक्स बार में डिवाइड हो जाएगा, तो फिर सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो सात छक बयालीस बाई सिक्सटी, बारह बहत्तर, सेवेंटी टू होगा, ठीक है, यहाँ पर नेगेटिव। उसके बाद है थर्ड है minus thirteen by eighteen, eighteen को, एटीन को सेवेंटी, देखो अब क्या करना है, एटीन को किस नंबर से हम मल्टीप्लाई करेंगे हमारे सेवेंटी टू आ जाए, ठीक है, एटीन को। तो देखो तो जब हम क्या करेंगे, सेवेंटी टू को एटीन से डिवाइड करेंगे तो हमारा फोर आएगा, मतलब अठारह चौका बहत्तर होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसमें फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो तेरह चौका बावन, फिफ्टी टू एंड अट्ठारह चौका बहत्तर होता है, ठीक है। उसके बाद जो होता है मेरा थर्ड लास्ट, लास्ट कौन है, twenty three by twenty four. तो ट्वेंटी फोर को हम क्या चीज़ किस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे कि हमारा सेवेंटी टू आएगा। तो हम क्या करेंगे, सेवेंटी टू को फोर्टी ट्वेंटी फोर से डिवाइड करेंगे। तो जब डिवाइड करेंगे तो हमारा थ्री आएगा, तो इसका मतलब थ्री से इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, देन डिनोमिनेटर और नोमिनेटर दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। थ्री थ्री जा नाइन और थ्री टू जा सिक्स बाई सेवेंटी टू, ठीक है। तो देखो अब हमारा जो भी जितना भी rational numbers है सबके डिनोमिनेटर सेम हो गया, which is equal to seventy two हो गया। अब क्या करेंगे कि हमको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो ऐसे डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करने का मतलब क्या होता है कि सबसे बड़ा, देन उससे छोटा, देन उससे छोटा, देन उससे छोटा, ठीक है। तो देखो यहाँ पे सभी के सभी नेगेटिव rational number है। तो नेगेटिव इस केस में क्या होता है, जो रेशनल नंबर सबसे छोटा होता है वह सबसे बड़ा होता है। तो देखो इसमें देखो सबसे छोटा वैल्यू कौन सा दिख रहा है, तो आपका 69 दिख रहा है। इसका मतलब minus sixty nine, sorry sorry जी सबसे बड़ा दिख रहा है, सबसे छोटा चाहिए ना, तो minus forty two by seventy two, तो minus forty two by seventy two. देखो तो सिक्सटी, फोर्टी टू, फिफ्टी टू और सिक्सटी नाइन में सबसे छोटा वैल्यू कौन सा है, तो आपका फोर्टी टू है। इसका मतलब है कि जो आपका अगर सबसे छोट, जो सबसे बड़ा अगर नॉमिनेटर होगा, इसका मतलब सबसे बड़ा न्यूमिनेटर rational नंबर वही होगा, ठीक है। तो सबसे बड़ा जितना भी rational नंबर है आपका सबसे बड़ा यही होगा, क्योंकि नेगेटिव केस में क्या होता है कि जो सबसे छोटा, जो सबसे छोटा rational नंबर होता है वह सबसे बड़ा होता है, मतलब जो जीरो करीब जितना, जितना करीब होता है वो उतना ही बड़ा होते जाता है, ठीक है। नेगेटिव rational नंबर केस में होता है, ठीक है। तो देखो उसके बाद से देखना है फोर्टी टू के, के बाद से इसमें सबसे छोटा कौन सा है। उसके बाद सबसे छोटा आपका फिफ्टी टू है, इसका मतलब इसके बाद fifty two by seventy two आएगा, ठीक है। इसके बाद से सबसे छोटा कौन से हैं, तो 52 के बाद से आपका 60 हुआ, 60 बड़ा है, देखो हम नहीं कर रहे हैं, देखो यहाँ माइनस सिक्सटी, देखो केवल 60 बड़ा है तो 60 बड़ा है, लेकिन नेगेटिव केस में क्या होता है, छोटा होता है। जो जितना नेगेटिव केस में क्या होता है, जब नेगेटिव साइन लगा दोगे तो वो और छोटा होते जाएगा, ठीक है। तो उसके बाद minus sixty by seventy two और सबसे देखो minus sixty nine by seventy two. एक बात मैं आपको बता रहा हूँ, देखो यहाँ पे जो भी देख रहे हो ए, डी, सबके डिनोमिनेटर तो सेम है, सबके सेवेंटी टू है, सबका सेवेंटी टू है, ठीक है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है। वह दिक्कत है इसका फोर्टी टू, इसका फिफ्टी टू, इसका सिक्सटी, इसका सिक्सटी नाइन। तो देखो नेगेटिव अगर जितना भी आपका rational नंबर है सभी के सभी rational नंबर नेगेटिव है, तो जो rational नंबर सबसे छोटा होगा वह सबसे बड़ा होगा। देखो सबसे बड़ा यह है, और लेकिन सबसे बड़ा नंबर यह है सिक्सटी नाइन है, सब, सब में सबसे बड़ा सिक्सटी नाइन है, लेकिन इस पे नेगेटिव साइन हो गया इसलिए सबसे छोटा हो गया है, ठीक है, कोई डाउट नहीं। लेकिन ये जो आपने rational नंबर को अरेंज किया है ये आपका गिवन rational नंबर का इक्विवेलेंट फॉर्म है, इसलिए क्या करें इसका ओरिजिनल फॉर्म क्या है तो देखते हैं। Minus forty two by seventy two कहाँ है, तो आपका माइनस सेवन बाई ट्वेल्व, उसके बाद minus fifty two by seventy two का होना है माइनस थर्टीन बाई एटीन, उसके बाद sixteen sixty by seventy two क्या है minus five by six, then उसके बाद जो है sixty nine minus twenty three by twenty four. ये कौन से ऑर्डर में? डिसेंडिंग ऑर्डर, दैट मीन्स घटते क्रम में, डिसेंडिंग, डिसेंडिंग ऑर्डर में है, ठीक है। एक लास्ट क्वेश्चन और है, उसको भी कर लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन आपका है minus ten by eleven, minus nineteen by twenty two, minus twenty three by twenty three by thirty three, minus thirty nine by forty four. देखो यहाँ पे क्या है कि आपका फर्स्ट स्टेप आपका क्या है, फर्स्ट स्टेप आपका यही है कि सारे के सारे डिनोमिनेटर को पॉजिटिव करना है, और यहाँ पे सबके डिनोमिनेटर पॉजिटिव है, तो हमारा फर्स्ट स्टेप डन। अब सेकेंड स्टेप क्या है, चेक करना कि क्या हमारा डिनोमिनेटर सेम है। तो सेकेंड स्टेप कहता है कि नहीं, आपका डिनोमिनेटर सेम नहीं है, तो इसे सेम कर दिया जाए। कैसे सेम करेंगे, सबका एलसीएम लेंगे, ठीक है। तो सबका एलसीएम लेंगे, देखो इलेवन, इलेवन का, ट्वेंटी टू का, थर्टी थ्री का, फोर्टी फोर का जब एलसीएम लेंगे तो देखेंगे कितना हमारा एलसीएम आएगा, उसी के इक्वल जो होता है हम सबके डिनोमिनेटर को करेंगे by multiplying some natural number, ठीक है। तो इलेवन से करते हैं, इलेवन वन ज़ा इलेवन, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, इलेवन थ्री ज़ा कितना होता है थर्टी थ्री, इलेवन फोर ज़ा फोर्टी फोर, देन टू से करते हैं वन वन थ्री देन टू, ठीक है। तो eleven into two into two into three, ठीक है, ग्यारह दूना बाईस, बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस गुना तीन, देखो फोर्टी फोर मल्टीप्लाई थ्री, चार तीन बारह, चार तीन बारह, एक तेरह, एक सौ बत्तीस आ रहा है। इसका मतलब वन थर्टी टू क्या आ रहा है, हमारा एलसीएम आ रहा है। तो अब क्या करेंगे कि जितना भी हमारा rational numbers है उसके डिनोमिनेटर को इक्वल टू करेंगे वन थर्टी टू करेंगे by multiplying some natural number to its denominator, ठीक है। तो देखो माइनस टेन बाई इलेवन को हम किस नंबर से इसको मल्टीप्लाई करें इलेवन को, ताकि हमारा वन थर्टी टू आ जाए। तो हमको नहीं समझ में आ रहा है किस नंबर से मल्टीप्लाई करें, तो सिंपली क्या करेंगे वन थर्टी टू को, वन थर्टी टू को हम क्या चीज़ से डिवाइड करें, इलेवन से डिवाइड करेंगे। जब हम इसे इलेवन से डिवाइड करेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा, वन थर्टी टू को जब हम इलेवन से डिवाइड करेंगे तो हमारा ट्वेल्व आ जाएगा। इसका मतलब है जो ट्वेल्व हमारा जो क्वोशेंट आया तो वह हमारा क्या होगा, उस ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा थर्टी टू आ जाएगा। तो आप डिनोमिनेटर में किए तो नॉमिनेटर में भी करोगे। तो टेन इंटू ट्वेल्व कितना होगा, वन ट्वेंटी माइनस ये आपका वन थर्टी टू हो गया। Second minus nineteen by twenty two. अब देखना है ट्वेंटी टू को किस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे ताकि आपका वन थर्टी टू है आएगा। तो हम क्या सिंपली जो वन थर्टी टू को ट्वेंटी टू से डिवाइड करेंगे, ठीक है।
तो जब हम 132 को 132 को जब हम सिक्स से, सॉरी 132 को 132 को कितना से आप 22 से डिवाइड करो, कितना आएगा, सिक्स आएगा। इसका मतलब जो है, जो हमारा सिक्स जो क्वोशेंट आया उससे हम क्या करेंगे, 22 को मल्टीप्लाई करेंगे एंड देन ऑल्सो 19 को भी मल्टीप्लाई करेंगे, क्यों, बैलेंस के लिए, ठीक है। तो इसको भी सिक्स, इसको भी सिक्स, तो 19 आपका कितना होगा, 132 हो गया और ये उन्नीस सौ एक सौ चौदह हो गया, डेट नेगेटिव साइन, ओके। उसके बाद थर्ड है आपका minus twenty three by thirty three है। अब क्या करेंगे, थर्टी थ्री को आपको क्या करना है, वन थर्टी टू के इक्वल करना है, ठीक है। तो इसमें कुछ नंबर का मल्टीप्लाई, कौन सा नंबर मल्टीप्लाई करोगे, ऐसे तो हमको समझ नहीं आ रहा, तो हम क्या करेंगे, वन थर्टी टू को, वन थर्टी टू को किससे, थर्टी थ्री से डिवाइड करते हैं तो हमारा फोर आता है। इसका मतलब जो फोर आया उससे हम थर्टी थ्री को मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा थर्टी वन थर्टी टू आ जाएगा। And then four three, four three जा ट्वेल्व से एंड चार आठ एक नौ, नाइन्टी टू आ गया, माइनस नाइन्टी टू आ गया, ठीक है। उसके बाद minus thirty nine by forty four है। अब फोर्टी फोर किस नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे कि हमारा वन थर्टी टू आएगा, ठीक है। तो देख लेते हैं, तो हम क्या करते हैं, वन थर्टी टू को फोर्टी फोर से डिवाइड करते हैं तो हमारा थ्री आता है। इसका मतलब थ्री से इसको भी, डिनोमिनेटर को भी और न्यूमिनेटर को भी मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारा कितना होगा, वन थर्टी टू आ गया और यह नौ तरीका सत्ताईस एंड तीन नौ दो ग्यारह, डैट मीन्स वन सेवेंटीन आ गया। अब हमको जज करना है, क्या करना है, इसको सारे जो हमारा इक्विवेलेंट रेशनल नंबर आए हैं उसको डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। डिसेंडिंग ऑर्डर मीन्स होता है घटते क्रम, डैट मीन्स सबसे बड़ा देन उससे छोटा देन उससे छोटा देन उससे छोटा, ठीक है। तो लेकिन इस पे देखना है सब पे नेगेटिव साइन है। तो देखो जब भी क्या होता है, केवल आपको नेगेटिव रेशनल नंबर का कंपेयर करना होता है, तो क्या करते हो, सिंपली देखो जो नेगेटिव नंबर जितना छोटा होगा, जिसकी वैल्यू जितनी छोटी होगी वो उतना ही बड़ा नंबर होगा। तो देखो यहाँ पर देखो 92 117, अब बस आपको कंपेयर करना है किससे, इसके न्यूमिनेटर से, क्योंकि डिनोमिनेटर तो सेम हो गया ऑलरेडी। 92, 117, 144, 120 में सबसे छोटा कौन सा है, 92 है। इसका मतलब ये सबसे बड़ा होगा क्योंकि ये जीरो के करीब ज़्यादा होगा इस, इसके कंपेयर में, इस सबके कंपेयर में। इसका मतलब minus ninety two by one thirty two सबसे बड़ा होगा, ठीक है। उसके बाद इससे छोटा कौन है आपका, one negative of one seventeen seventy by one thirty two. इससे छोटा कौन सा है आपका, minus one twenty by one thirty two. और इससे छोटा कौन है आपका, negative one forty four by, देखो सबसे बड़ा नंबर दिख रहा है, इस जितना भी न्यूमिनेटर है सब में बड़ा दिख रहा है, और सबसे बड़ा दिख रहा है इसका मतलब सबसे छोटा है जब नेगेटिव साइन उस पर लग गया है तो। लेकिन ये तो आपका इक्विवेलेंट फॉर्म है, इसका ओरिजिनल फॉर्म लिखते हैं। Minus ninety two by one thirty two का ओरिजिनल फॉर्म क्या है, minus twenty three by thirty three है। देन उसके बाद जो है minus seventeen by thirty two का, वन थर्टी टू का ओरिजिनल फॉर्म क्या है, minus thirty nine by forty four है। One minus one twenty by one thirty two का ओरिजिनल फॉर्म क्या है, माइनस टेन बाई इलेवन है। Minus one forty four by one thirty two का ओरिजिनल फॉर्म क्या है? Minus nineteen by twenty two है। ये क्या है? डिसेंडिंग ऑर्डर। देखो सबसे बड़ा यह, सबसे छोटा यह, मतलब बड़ा देन छोटा देन छोटा देन उससे भी छोटा, सबसे छोटा ये कौन सा है? डिसेंडिंग, डिसेंडिंग ऑर्डर में है, ठीक है। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छे लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.